नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता है चैनल स्टडी विद RSM. आज दोस्तों इस वीडियो में अपन जानेंगे कि निर्वाचन विभाग राजस्थान ने अभी छः एक को अभी एक सर्कुलर जारी किया गया है, जिसमें नाम निर्देशन करते समय, प्रस्तुत करते समय क्या क्या दस्तावेज संलग्न होंगे उसके बारे में पूरा बताया गया। तो ये काफ़ी पहले तो मैंने वीडियो अपलोड किया और बताया भी था आपको, लेकिन फिर भी शंका रहती है। तो निर्वाचन आखिरकार राज्य निर्वाचन आयोग ने इसको जारी कर दिया है और बता दिया गया है। तो इसके बारे में अपन जानेंगे दोस्तों इस वीडियो में। और कल सभी आर ओ साहिबान और साथ में एक उनका सहायक और एक गार्ड के रूप में कल वो जिला ग्राम मुख्यालय पर भेजे जाएंगे, ग्राम पंचायत मुख्यालय पर। वहाँ जाके वो नाम निर्देशन का जो फॉर्म लेंगे, जिसको पर्चा बोलते हैं, वो लेंगे। तो ये सब इस वीडियो में अपन जानने वाले हैं। ऐसी अपडेट अगर आप, आप पाना चाहते हो, चुनाव की सभी अपडेट पाना चाहते हो, तो हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो लाइक जरूर करें और शेयर करें। तो देखिए दोस्तों, इसमें सबसे पहले ए, मैंने बता दिया कि कैसे कैसे इसमें फॉर्म करना है, फिर भी मैं आपको दोबारा बता देता हूँ कि यहाँ जो दस्तावेज संलग्न हो गए, सबसे पहले अगर बात करें अपन नंबर एक की, तो नाम निर्देशन फॉर्म चार, तो उसमें क्या करना है आपको, नाम निर्देशन फॉर्म में सभी प्रविष्टियाँ आपको भरी जानी है और कोई भी कॉलम इसमें रिक्त नहीं छोड़ना है। जो कॉलम आपके काम का नहीं है उसके आगे आपको लिखना है लागू नहीं है, लागू नहीं, ये आपको लिख देना है, ठीक है। अब ये नाम निर्देशन फॉर्म चार क्या है उसमें आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आपके सामने मैंने खोल दिया है नाम निर्देशन फॉर्म चार, जो ये बता रहा है ये फॉर्म है panch और sarpanch दोनों को ही भरना है। तो इसमें कोई भी कॉलम खाली नहीं खाली नहीं छोड़ना है। जिस प्रकार से मान लीजिए कोई सामान्य वर्ग का है, उसकी जाति यहाँ पर लागू नहीं है, तो इसके आगे यहाँ इस कॉलम में आपको क्या लिखना है, लागू नहीं है, ये आपको लिख देना है। और ये आगे आपका फॉर्म भर के आपको पूर्णतः फॉर्म भर के आपको देना है, जो इसमें बताया गया है, जो आप देखिए इसमें फॉर्म नाम निर्देशन फॉर्म चार के अंदर। उसके बाद में अपन बात करें, ये पूरा भर के दे देना है और नाम निर्देशन फॉर्म में नाम मंजूर मंजूर, ये आपका पूरा रिटर्निंग अधिकारी का काम हो गया। और ये रसीद आपको रिटर्निंग अधिकारी द्वारा दी जाएगी और ये रसीद आप ले लीजिए। जो रिटर्निंग अधिकारी, आप रिटर्निंग अधिकारी और दोनों के लिए वीडियो बता रहा हूँ, तो अगर उम्मीदवार है तो आपको ये रसीद लेना है और रिटर्निंग अधिकारी को रसीद देना है, ठीक है। फिर दूसरी अगर बात करें अपन, तो इसमें आगे क्या दिया गया देखिए आप दूसरी के अंदर, इसमें दिया गया दोस्तों, यहाँ देखा आप कि इसमें दूसरा दिया गया प्रारूप चार घ। तो प्रारूप चार घ के अंदर साफ साफ लिखा गया है कि इसमें चार बिंदु बने हुए हैं, एक दो तीन चार जो बिंदु बने हैं। इन कॉलम के अंदर कोई भी कॉलम जो है रिक्त नहीं छोड़ना है। पहला जो बिंदु होगा उसमें आपके विचाराधीन अपराधियों से के मामलों में जो सूचना है, आपराधिक प्रकरणों की दोष सिद्धि के मामले में अगर दोष सिद्ध हो जाता है कोई तो उसके लिए, और तीसरा संतान से संबंधित है, और चौथा जो है संपत्ति संबंधी सूचना है।
दूसरा बिंदु मांगी गई है।
तो इसमें एक से तीन तक जो बिंदु है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये पात्रता, योग्यता और अयोग्यता का निर्धारित करेंगे। और जो चौथा बिंदु है वो केवल मतदाताओं की जानकारी के लिए, चौथा बिंदु जिसमें जानकारी दी जाएगी कि आपके आपके पास संपत्ति कितनी है। तो ये प्रारूप आपके सामने खुला हुआ इधर देखिए आप, इसमें इसमें आप प्रारूप चार के अंदर पहला जो मामला मैंने आपका बिंदु एक, तो ये बिंदु एक हो गया, इसको पूरा आपको भरना है। इसमें केस से संबंधित मामला हो गया।
जिसमें विचाराधीन मामले हो तो आपको भरना है इसको। दूसरा, अगर आपके जो है दोष सिद्ध हो चुका है तो आप इसको भरना है। कोई अगर आपने अपराध किया उसका दोष सिद्ध हो चुका है तो आपको इसको भरना है। और तीसरा जो आपका है संतान से संबंधित है, जो मैंने आपको पहले बता दिया तीसरे बिंदु में कि संतान से संबंधित है, उसका वीडियो मैंने बना दिया और आई बटन पे क्लिक कर दिया। आई बटन पे ऊपर आप देख सकते हो कि किस किस प्रकार से आपको संतान से संबंधित आपको इसमें ब्यौरा देना है। चौथा जो है आपको संपत्ति से संबंधित है। संपत्ति के अंदर जो है ब्यौरा यहाँ पर देना है, आपको अलग से कोई आय प्रमाण पत्र नहीं बनाना है। तो इसमें आपको लिखना है कि मेरी मेरी पत्नी या आश्रितों के लिए स्थावर जंगम और बैंक में अधिशेष जितना भी ब्यौरा है वो आपको यहाँ पर दे देना है। तो इसका पूरा नीचे बना दिया गया है, ख जैसे क भाग ऊपर हो गया, ये ख हो गया और उसके बाद में ये आपको पूरा भर देना है। तो ये आपका हो गया, तो ये आपको भरना है। उसके बाद में ये अभी अब की बारी जोड़ा है जो उपाबंध वन बी है, ये केवल सरपंच के लिए लागू है। तो इसमें आपको दोस्तों क्या करना है, एक पचास रुपये के स्टाम्प पे, नॉन जुडिशियल स्टाम्प के ऊपर आपको एक नोटेरी से अटेस्ट कराना है। ये बहुत महत्वपूर्ण है, अब की बारी लागू किया गया है। तो इसको मैं आपको इधर दिखा देता हूँ। इधर देखिए आप, यहाँ पर ये आपका जो है ये आगे दिखाऊंगा अभी, ये वाला है, ये देखो आप उपाबंध सिक्स डी जिसको बोलेंगे, सिक्स डी फॉर्म परिशिष्ट जोड़ा गया है, उपाबंध वन भी बोलते हैं उसको। तो इसका आपको क्या करना है, एक शपथ पत्र जो है बनाना है। शपथ पत्र के अंदर इसमें आपको अलग अलग ब्यौरा देना है कि जैसे मैं और मेरी ग्राम पंचायत वार्ड संख्या इतने में और मेरा संपर्क नंबर ये है और मेरा आय कर विवरणी, यानी अगर आप टैक्स पेयर हो तो ये आप इसे संबंधित भरें। और इसमें आपका टैक्स पेयर के अंदर स्वयं का, पति पत्नी का, आश्रितों का, सबका आपको भरना है। तो ये आपको देखना है, आरओ को देखना है और अगर उम्मीदवार है तो उसको ये भर के लाना है। फिर पांचवा इसमें मामला है कि किसी लंबित मामले में एफआईआर कारावास संबंधित है, इसमें अगर एफआईआर दर्ज हुई है तो वो सारा इसमें मांगा गया है, जो अभी मैंने आपको बताया था वो दोबारा इसमें मांगा गया है, ठीक है। और ये पूरा स्टाम्प आपको पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पे बनवा के और ये पूरा फॉर्म आपको देना है, ठीक है। और ये अगर नॉमिनेशन फॉर्म आपको नहीं है तो हमारी वेबसाइट जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है वहाँ जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो ये पूरा हो गया, शैक्षिक योग्यता वगैरह सब है इसमें टोटल, ठीक है दोस्तों। फिर उसके बाद में जो है चार नंबर बिंदु है घर में क्रियाशील स्वच्छता का, यह आपको प्रमाणित नहीं कराना है, ये केवल आपको भरकर देना है प्रारूप है जो मैंने अभी आपको दिखाया था, ये अंडरटेकिंग घोषणा पत्र है जो आपको भर के केवल देना है, जैसे ये है तो ये आपको केवल यहाँ भर के देना है। इसमें सिक्स सी बोलेंगे इसको। इसके अंदर आपका कि स्वच्छ शौचालय का घोषणा अंडरटेकिंग जो कि पिछली बार जोड़ा गया था स्वच्छता अभियान के तहत, भारत सरकार ने स्वच्छता अभियान चला रखे जिसके तहत उन्नीस गए अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे का संशोधन करके जोड़ा गया था। तो इसमें आपको ये देना है, ये केवल आपको यहाँ पर भर के देना है और यहाँ साइन करेंगे, यहाँ अभ्यर्थी साइन करेंगे, यहाँ कोई साक्षी साइन कर देगा, बाकी इसमें आपको कोई किसी प्रकार का इसको प्रमाणित नहीं करना है। फिर नो ड्यूज़ की बात आती है, बार बार पूछते हो आपके नो ड्यूज़, तो नो ड्यूज़ का प्रमाण पत्र की कोई आवश्यकता नहीं है। इस साफ साफ लिखा गया है, निर्वाचन आयोग ने साफ साफ लिख दिया है कि कॉलम तीन में अंकित मामलों में कोई सिर्फ राशि जमा कराने का प्रमाण पत्र है। तो ये राशि जमा किस किस प्रकार से करानी है वो इसमें स्पष्ट कर रखा है, आप देख सकते हो इसको कि यदि अभ्यर्थी इसमें ऊपर पंचायती राज कर या फीस की राशि बकाया और या उसकी राशि जमा कराने का नोटिस दिए जाने के दो माह के जमा नहीं कराई, यानी किसी ने अगर नोटिस जारी करने पंचायती विभाग ने नोटिस जारी कर दिया उसके दो महीने के अंदर अंदर जमा नहीं कराई है तो उक्त राशि का नाम निर्देशन दाखिल करने से पूर्व जमा कराने का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा आपको। दूसरा यह है कि चुनाव में खड़े होने वाले उम्मीदवार है जिनके ऊपर इस प्रकार की राशि बकाया नहीं है उनको किसी भी प्रकार का नोटिस की आवश्यकता नहीं है। यानी अगर आपकी किसी प्रकार का कर बाकी नहीं, आपको पता है, सभी उम्मीदवार को पता है कि मेरे पास मैंने क्या ले रखा है, लोन वोन के कुछ भी ले रखा हो उसका कर बकाया एक नहीं है, या टैक्स या किसी प्रकार का पंचायती राज से संबंधित जो भी है। तीसरा इसमें है कि यदि कोई अभ्यर्थी या पंचायती राज संस्थाओं का सभापति उपसभापति रहते हुए पंचायती राज संस्थाओं के बकायों का जमा कराने के लिए नोटिस तामील करने होने के पश्चात होने के पश्चात भी दो माह की उक्त राशि जमा नहीं कराता है तो निर्वाचन विभाग की अधिसूचना जारी करने का कम से कम दो महीने के पूर्व राज्य सरकार के जारी जो है डिफॉल्टर की सूची के नाम सम्मिलित हो गया है तो उसको अयोग्य होगा। ये अयोग्य हो गया, ध्यान रखना आपको। तो ये हो गया। ये आपको इसमें चरित्र प्रमाण पत्र नहीं देना है, बिल्कुल भी नहीं देना, संलग्न नहीं करना है, किसी प्रकार की आवश्यकता नहीं है। जाति प्रमाण पत्र की आपको आवश्यकता है अगर आप संबंधित जाति से रखते हो और ये आपका वार्ड या ग्राम पंचायत रिजर्व है, जैसे अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग का कोई भी अभ्यर्थी आरक्षित वार्ड में नाम निर्देशन प्रस्तुत करता है तो उसको करना होगा। और अगर आपके वो सामान्य सीट है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में जमानत राशि की बात करें तो ये भी केवल सरपंच के लिए, जमानत राशि सरपंच के लिए आपको मैंने पहले बताया था, तो सरपंच के लिए पाँच सौ रुपये। और उसके बाद में उसके बाद में अपन बात करें तो सरपंच के लिए पाँच सौ रुपये और रिजर्व कैटेगरी के अंदर सामान्य के लिए पाँच सौ रुपये और रिजर्व कैटेगरी के लिए ढाई सौ रुपये है। अन्य किसी प्रकार की जाति के लिए ये मतलब लागू जमानत राशि होगी, वो पंच के लिए लागू नहीं होगी, सॉरी पंच के लिए किसी प्रकार की जमानत राशि लागू नहीं, सरपंच के लिए लागू है। और इसमें इसमें एक चीज़ और क्लियर कर दूं, अगर आपका जो भी ग्राम पंचायत है, यानी ग्राम पंचायत है वो मान लिया जाए सामान्य सीट है वहाँ, और वहाँ पर कोई ओबीसी या एससी एसटी इनका कोई कैंडिडेट चुनाव लड़ रहा है और अगर वो सर्टिफिकेट पेश कर देता है आरओ को, तो उसको सामान्य की जो फीस है जमानत राशि प्रतिबद्ध राशि पाँच सौ रुपये, लेकिन उसके सर्टिफिकेट जाति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने में ढाई सौ रुपये लगेगी। तो ये आदि हो जाती है। सांख्यिकी सूचना फॉर्म है जो मैं अब अभी आपको दिखाऊंगा, तो सांख्यिकी सूचना फॉर्म के अंदर क्या है, इसमें आपका चुनाव लड़ने वाला अभ्यर्थी है उसकी जानकारी बढ़ानी है, इसको प्रस्तुत करने नहीं करने पर nomination form खारिज नहीं किया जाएगा। यानी अगर कोई अभ्यर्थी इसको नहीं प्रस्तुत करता, यथासंभव इसको भरवाया जाना है ताकि चुनाव में खड़े होने वाले उम्मीदवारों संबंधी सामान्य जानकारियाँ उपलब्ध हो सके। अगर नहीं करता है तो इसमें कोई ज़रूरी नहीं है खारिज हो जाए, लेकिन करवाना से सामान्य जानकारी है। ये आपका सांख्यिकी फॉर्म जिसमें परिशिष्ट सिक्स सी है, इसके अंदर ये भरवाया जाना है, इसमें एक फ़ोटो लगेगा आपके और नॉमिनेशन फॉर्म के साथ भरना है। अगर कोई अभ्यर्थी इसको भर के नहीं लाता है तो इसका पर्चा जो है खारिज नहीं किया जाएगा, ध्यान रखना है। तो ये आपको पूरा भर के, ये एक पेज का है केवल, ये आपको भर के दे देना है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद में अपन बात करें दसवें पॉइंट की बात करें तो दसवें पॉइंट में क्या है कि बच्चों को कुल गणना के लिए दिव्यांग बच्चों को ये शामिल नहीं करने के लिए दिव्यांगता प्रमाण पत्र, यानी कि अगर इस अब ये अब की बार लागू किया गया है कि अगर आपका कोई बच्चा पूर्व परिशिष्ट से जन्म ले लिया और वो दिव्यांग है तो दिव्यांग की गणना नहीं होगी, ध्यान रखना, दिव्यांग की बच्चे में गणना नहीं होगी। तो ये इसके लिए आपको एक प्रमाण पत्र, सक्षम अधिकारी का प्रमाण पत्र आपको प्रस्तुत करना होगा। और फिर आपका ग्यारहवां पॉइंट है नाम निर्देशन पत्र एवं संलग्न दस्तावेजों के प्रारूप है, जो है नाम निर्देशन पत्र जो मैंने आपको अभी बता दिया। और उसके बाद में चार घ उपाबंध वन बी कार्यशील शौचालय का प्रारूप और आयोग द्वारा छपा हुआ पर्याप्त भेज दिए गए, मतलब आयोग द्वारा छपा होना चाहिए, अगर नहीं है तो उसकी फोटो स्टेट आप करा सकते हो। किसी अन्य प्रकार की वेबसाइट से या अन्य अन्य प्रकार से आपका वो लागू नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये नई जानकारी जो मैंने आपको बताई थी, ये प्रारूप और ये ये दोनों जानकारी हमारी वेबसाइट पर अपडेट कर दी गई है, वहाँ जाके आप देख सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दी गया है, ठीक है दोस्तों। तो ये ताज़ा अपडेट निर्वाचन विभाग की जो मैंने बता दिया आपको क्या क्या चाहिएगा। बहुत सी वीडियो के अंदर है आय प्रमाण पत्र है, मूल निवास है, ये इस प्रकार के मांग रहे हैं, तो ये किसी प्रकार की जरूरत नहीं है, इसका वीडियो मैंने पहले भी अपलोड कर दिया है। आपको केवल मुख्य डॉक्यूमेंट की बात करें तो एक तो जाति प्रमाण पत्र, एक पचास रुपये का स्टाम्प का नोटेरी वाला वो, दो डॉक्यूमेंट मेन है, बाकी कुछ नहीं करना आपको, ठीक है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर सबको करें, thank you.